हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बहुत ही आसान तरीके से सनस्क्रीन क्या है, किन लोगों को सनस्क्रीन लगाने की ज़रूरत है और हर स्किन टाइप के लिए अच्छे sunscreens के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले सनस्क्रीन क्या है, तो सनस्क्रीन एक केमिकल और फिजिकल इंग्रेडिएंट्स या तत्वों का मिक्सचर है। ये सूरज की किरणों में रहने वाली अल्ट्रावायलेट बी रेज जो हमारी स्किन को ऊपर से जलाती हैं और अल्ट्रावायलेट ए रेज जो हमारी स्किन के अंदर जाकर कोलेजन टिश्यू को डैमेज करती हैं, जिससे स्किन पर रिंकल्स या झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं, उनसे हमें बचाता है। ज़्यादा से ज़्यादा sunscreens का असर 6 से 8 घंटे तक रहता है, तो यदि आप इससे ज़्यादा टाइम धूप में रहते हैं तो 6 घंटे के बाद सनस्क्रीन को दोबारा लगाना चाहिए। सनस्क्रीन के उपयोग की ज़रूरत उन लोगों को ज़्यादा होती है जो दिन में धूप में निकलकर ऑफिस जाते हैं, जिनका बाहर धूप में जगह-जगह घूमने का काम होता है, जो लोग आउटडोर गेम्स जैसे क्रिकेट, टेनिस, एथलेटिक्स आदि खेलते हैं और जो लोग दिन के टाइम स्विमिंग के लिए भी जाते हैं। इन लोगों को अपनी स्किन को धूप से जलने से बचाने के लिए सनस्क्रीन अवश्य लगाना चाहिए। अब मैं आपको सब स्किन टाइप के लिए कुछ अच्छे sunscreens के नाम बता देती हूँ। ऑयली, Acne Prone और कॉम्बिनेशन स्किन के सनस्क्रीन। ये सनस्क्रीन जेल के रूप में आते हैं। इसमें पहला है La Shield I R sunscreen gel S P F thirty by Glenmark pharmaceutical limited. दूसरा, जिन लोगों को थोड़ी खुशबू पसंद है और जो लोग बाहर ज़्यादा रहते हैं उनके लिए Neutrogena ultra sheer dry touch sunblock S P F fifty. इसको सेंसिटिव स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं। तीसरा है sunblock O C sunscreen gel by Apex pharma company. इसमें यू वी ए और you we B sun protection के साथ टी ट्री ऑयल भी है, जो ऑयली Acne Prone स्किन के लिए अच्छा है। अब ड्राई स्किन के लिए अच्छे sunscreens. Dry स्किन के लिए जो सनस्क्रीन यूज़ होते हैं उसमें अक्सर मॉइस्चराइज़र भी होता है और वो लोशन के रूप में आते हैं। ये हैं Spur sunscreen lotion by Wockhardt company S P F forty. दूसरा Aveeno protect plus hydrate lotion sunscreen S P F fifty. ये थोड़ा महंगा है लेकिन ड्राई, Acne Prone और सेंसिटिव स्किन के लिए बहुत अच्छा है। तीसरा है Sisi sunblock lotion by Intra Life company S P F twenty five. यदि आपकी स्किन ड्राई है और आप ज़्यादा टाइम ऑफिस में रहते हैं या घर में रहते हैं तो 25 एस पी एफ का यह सनस्क्रीन आपके लिए अच्छा है। जिनकी सेंसिटिव स्किन है उन्हें सनस्क्रीन ही नहीं, कोई भी मॉइस्चराइज़र, फेस वॉश या मेकअप खरीदते समय उस पर सूटेबल फॉर सेंसिटिव स्किन का लेबल ज़रूर देखना चाहिए। सेंसिटिव स्किन के लिए दो अच्छे सनस्क्रीन हैं, Sun Cross 50 aqua lotion by Sun Pharmaceutical Industry Limited. ये पोर्स ब्लॉक नहीं करता, स्किन को हाइड्रेट करता है और स्वेट रेजिस्टेंट है। दूसरा है Belo photo stable S S sunscreen emu gel S P F forty. इसमें ऑयल और पैराबेन नहीं है, ये पोर्स को ब्लॉक नहीं करता है, नॉन कॉमेडोजेनिक है और Acne Prone स्किन के लिए भी सूटेबल है। ये दोनों सनस्क्रीन ब्रॉड स्पेक्ट्रम प्रोटेक्शन भी देते हैं। अब जो लोग बाहर गेम्स खेलते हैं और पूरा दिन धूप में बिताते हैं, उन्हें ऐसे सनस्क्रीन की ज़रूरत पड़ती है जो पसीने से और पानी लगने से नहीं निकले। ये महंगे होते हैं, लेकिन आउटडोर गेम्स खेलने वालों और स्विमिंग करने वाले खिलाड़ियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। यहाँ मैं कुछ नाम बता रही हूँ। Elta Med UV physical S P F forty one water resistant sunscreen. दूसरा है Jovees argan oil water resistance sun guard lotion S P F sixty. तीसरा है Cetaphil sun light gel S P F fifty. ये भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम और वाटर रेजिस्टेंट सनस्क्रीन है। कई लोग मुझसे पूछते हैं कि हमारे बच्चे दिन में धूप में रहते हैं और इनके लिए कौन सा सनस्क्रीन यूज़ किया जाए। स्कूल गोइंग बच्चों के लिए Spur sunscreen S P F forty by Wockhardt pharma अच्छा है और जी एस के फार्मा का स्पेक्ट्राबेन अल्ट्रा सनस्क्रीन भी अच्छा है। कई लोग जो ज़्यादा टाइम घर में या ऑफिस में रहते हैं और बाहर कम समय तक रहते हैं, इन लोगों के लिए अच्छा मॉइस्चराइज़र जिसमें 15 से 30 एस पी एफ का सनस्क्रीन हो वो अच्छा है। ऑयली और कॉम्बिनेशन स्किन वाले Neutrogena oil free moisturiser S P F fifteen और Cetaphil oil control moisturising lotion S P F thirty use कर सकते हैं। नॉर्मल स्किन वाले Lakme peach milk S P F twenty four use कर सकते हैं और ड्राई स्किन वाले Nivea sun moisturising lotion S P F thirty use कर सकते हैं। अब सनस्क्रीन लगाना तो ठीक है, फिर भी अपनी स्किन का day to day sun protection हमें करना ही चाहिए। जैसे हमेशा अपनी स्किन को अच्छी तरह मॉइस्चराइज करके रखें, बाहर धूप में निकलने पर सिर और फेस को साफ सूती कपड़े से ढकें, धूप में हमेशा वाइड ब्रिम की टोपी पहने, काला चश्मा पहने या छाता लगाएं। ये बहुत साधारण सी बातें हैं, लेकिन आपके चेहरे और शरीर को धूप से जलने से बचाने के लिए बहुत सक्षम हैं। एक और बात का ध्यान रखें, जब आप छुट्टियां मनाने पहाड़ों पर और समुंदर के किनारे जाएं तो अपने साथ एक अच्छा 40 SPF का सनस्क्रीन ज़रूर लेकर जाएं और दिन के टाइम उसको ज़रूर से लगाएं, नहीं तो स्किन सनबर्न होने का खतरा रहता है। दोस्तों, आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है और अपने लिए सही और बेस्ट सनस्क्रीन अपनी स्किन के टाइप के अनुसार चूज़ करने में आपको इस वीडियो से मदद मिलेगी। Thank you.